हलो गाइज कैसे हैं आप लोग आप सभी अच्छे होंगे मेरा नाम है रितू और आप देख रहे हैं रिली रिव्यूज गाइज आपने सुना तो होगा कि विंटर्स के अंदर हमें अपने बॉडी के हर एक पार्ट को मॉर्स्टराइज रखना चाहिए इससे क्या होता है कि जो हमारे बॉडी का जो सकेंड है वह डेड़ नहीं होती है और वह होती शाइनी रहती है हमेशा लेकिन समद में बॉडी के कुछ एक ऐसे पार्ट भी होते हैं जो हमेशा ड्राइए रहते हैं लेकिन उनको मोर्स्टराइज हमेशा रखना बहुत जरूरी होता है अगर आप सोच रहोंगे कि मैं किस बॉड़ी पैट की बात कर रही हूँ तो मैं बात कर रही हूँ लिप्स की गैसहा मैं चेयर करने वाली हूँ आपके साथ हिमाल्या लिप आम चाहिए यह प्रोड़क्त कैसा है या आप से यूज नेखना चाहिए या आप में से काफली वीडियो पेसले आए होगो जो देखना चाहते होंगी कि नहुंनाय यह नए लिफशाया है ओ आया है तो आपसो प प्रोडक्ट आपको खरीदना जाहिए नहीं बिलकुल मैं आपको बताऊंगे शुरुबात करते हैं अपनी वीडियो के साथ जो की है हिमाल्या लिप बाम की गए इसकी पाकजिंग के पारे में पहले हम बात करते हैं यह जो आप तेख रहे हैं यह ट्यूब सर्फ इतनी सी ट् और इसमें बेस पार्ट यह है कि इस ट्यूब में आपको जितना चाहिए आप उतना यूज कर सकते हैं आप इसको पिछे से स्क्वीज करेंगे तो उसके बाद यह प्रोड़क्ट आपका यहां से निकलेगा प्रांस्पिर्न प्रोड़क्ट होता है यह और सबसे अच्छी इस बात है कि यह बहुत ही पोटेबल है आप कहीं पर भी इसको रख सकते हैं और ट्रेवल फ्रेंडली प्रोड़क्ट है यह इस प्रोड़क्ट के बारे में अगर मैं बात करू अगर हाईजीन पर्पस के कॉर्ड़क्ट ली तो जस्ट बिकॉस कुई आपको जितना अगर अगर डिफरेंट लोग इसे लगाएंगे अपने लिप्स पे डारा की तो हो सकता आपने से किसी को कुछ अलर्जी हो जो की स्किन रिलेटेड होगी तो अगर आपके लिप्स बहुत ही ज्यादा फटते हैं एकसिसिवली फटते हैं मतलब क्या आप लगानेजीए कि सम स्मय चराइज नहीं रहते तो सबसे पहले मैं बताऊंगी यह प्रोड़क्त आपके लिए बहुत ही अच्छा प्रोड़क्त है आप यगीन ही मानेंगे कि अगर मैं कभी अपने आफिस में भी होती हूं तो मेरे लिप्स इतने ड्राइ रहते हैं कि मैं इसको हमेशा अपने पर रखते हूं जैसे मेरे ड्राइ हो जाते हैं लिप्स मैं इसके लगा लेती हूं लेकिन सबसे इंपोर्टन बात ही है कि इसको लगाने के साथ साथ आपको पानी भी पीना बहुत ज़रूरी है आप अगर सिरफ बहर से रेमेडीज करेंगे तो आपको असर करेगी लेकिन लेकिन आप इंटर्नल रेमेडीज करेंगे तो वह आपको जल्दी हल्पुल करेंगी काफी कंपनी जो की एक रूल फॉल करती है है हापी इंसाइड आउट का तो शायद वह इसलिए क्योंकि उनको पता है कि जो उनके प्रोड़क्स है वह इंटर्नली भी हल्प करेंगे और अगर में इस प्रोड़क की बात करूं हमालया लिब बाम की तो इस पे जो कंपनी क्लेम करती है वो जो में इंग्रीडियंट्स है वह हैं वीड्ग्रेड ओड और एंड करती है इन दोनों प्रोड़क्त का मेजर यूज है इस लिब बाम फॉरमेशन के अंदर किस तरह से यह प्रोड़क्त करता है तो कंपनी ने जो क्लेम किया है वो कहता है कि वो नारशेंस लिप्स करती है प्रिवेंट ड्राइंग एंद चापिंग जो कि बिल्कुल सही है क्योंकि मैंने इसको आप लगा लीजे कि बात करूँ आपके साथ तो आप इसे अगर फॉर एक्जांपर कोई लिप्स्टिक लगा रहे है तो लिप्स्टिक लगाने के बाद आप इसको थोड़ा सा लिप आप अपने फिंगर टिक पे लेके डॉटेड फोव में तब आप अपने लिप्स पे सबसे पहली लेयर लिप बाम की लगा सकते हैं उसके उपर यह आप लिप्स पे लगा सकते हैं बाम ताकि जो आपके लिप है उसको एक लिएरी मिल जाती है और कवरेज मिल जाता है ताकि आपके लिप्स हमेशा शाइनी रहते हैं अभी आप मेरे चहरे पे देख रहा होंगे, मैंने कुई भी मेकप लहीं करा है, बिल्कुल एकदम क्लिंग तो चहरा मैंने इसलिए ही रखा था, मैंने का कि मैं अगर लिप ग्लॉस लगाऊंगी तो आपके सामने ही लगाऊंगी, तो मैं लिप बाम को हलका स्कुईज करती और उसमें से कुछ पार्ट आप देख सकते हैं कि निकलाया है, तो मैं इसको चाप कर सकते हैं, उसके बाद आप देख सकते हैं कि लिप्स मेरे बहुत ही शानी लग रहे होंगे आपको, ट्रांस्पेरेंट है बिल्कुल, तो कोई भी कालर फॉर्मेशन नहीं आ रही है इसम और अगर आप लिप्स्चिक लगाना पसंद नहीं करते हैं, तो आप इसे भी लगा सकते हैं लिप पाम को, ट्रस्ट मी वो आपको और ग्लोइंग फील देगा, ये प्रोड़क्त बहुत ही ज़ाधा अच्छा और एफेक्टिव है, तो मैं जरूर कहूंगी आप इसे जरू इस प्रोड़क्त की थोड़ी सी बेसिक डिटेल्स जान लेते हैं, जिसे इस प्रोड़क्त की MIP 35 रुपीज की है, इस प्रोड़क्त की जो प्वांटिटी है, वो 10 ग्राम्स की है, और इसकी शेल फ्लाइट 3 एयर्स की है, आप एक अच्छे और एक अफोर्डेबल लिप ब लाश मेlegenे हैं, तो आप इसी बिल्कुल इसे ट्राइ कर सकते है, इसी जो फ्रेग्नेंस है, वो बहुत ही स्वी फ्रेग्नेंस है, हिमालया लिप बाम को यूज करने से, आपकी जो लिप्स है, वो बहुत जदी हील हो जाते हैं, और ūी साथ ये जो प्रोड़क्त है, बह cold weather, hot or dry weather, frequently licking your lips, medical conditions, vitamin deficiency, dehydration. Kalyan lip balm is composed of skin-safe ingredients such as castor oil, great for dry lips, carrot seed oil, has antimicrobial antioxidant properties that prevent aging, sunburn, wheat gram oil, trees dry, processes, nourishes the skin, high markup, has strong anti-oxygen properties and organic coconut oil. Let's talk about their very very important key ingredients. Castor oil is used extremely to relieve various skin conditions like dry skin, cracks and sunburn. Coconut oil is an effective emollient and used externally for softened lips. Also, it is an effective moisturizer for all skin types including dry skin. Carrot seed oil is reported to reach in vitamin A in the form of beta, carotene which is known to protect from sunburn, carot is an excellent natural antioxidant which scavenges free radicals. Sweet Indrajao is used in traditional system of medicine for its multiple skin care benefits. Its extrinsic and anti-inflammatory properties helps manage skin conditions. Wheat germ oil is a rich source of natural vitamin E which nourishes the skin and prevents moisture loss. It exhibits excellent skin conditioning activity which tones or soften the lips. If you like my video, please tell me in the comment box that I hope you like this video. So, there is a request to like, share and subscribe to this channel. Every like and every subscription is very important to me. My video, please share my friends and relatives with your chap lips with your chap lips. If you haven't followed me on Instagram, then I will share my link with you. You can refer me on Instagram and follow me on Instagram and follow me on Instagram. If you want to give me a recommendation of some products related, then you can tell me. I will do the review of that product. This video is basically for those lips whose lips are very problematic and have a lot of issues related to your lips. Hopefully, this video will be very helpful for everyone. Guys, we'll see you in a new video. Till then, bye-bye.